इस सेशन के अंगर हम एक और टेबल के लेट अकाउंट्स कीरियेट करते हैं और उसको इक्टेगरेट करेंगे बाकी तर्माम टेबल के साथ और डेटा को फैच करेंगे और फिर इंचादा रेलेशनशिप बनाने का तरीका देखेंगे तुसके हम रेकार्ट्स टेबल कीरियेट करते हैं टेबल कीरियेट करने के लिए हम की रियेट के टब में जारहें और यहां से डेजाइन udos देजाइन्तेबल के आक्षिन को यूसलर ज़ो पहली field हम बैसीकलल यहां पर कीरियेट कर रहें is field का नाम like __ name और इसकी data type text रोगी लेकिन इस्टूर्ट नेम औरेडी मेरे पास personal, detail और mark sheet के table के अंदर जहें हो मौझूद है तो मैं चाहता हूं कि personal table में जो record मौझूद है names मौझूद है वहां से मैं names को यहां पर call कर लिए तो ऐसा करने के लिए मैं lookup में चला जाता हूं और यहां पर text box की जगा display control मैंसे combo box के select करते हैं raw source type में table acquiri run देते हैं जबके raw source मैंसे हम लोग select करते हैं student detail के table को इसके बाद हम second field create करते हैं like gender से relate हमने एक table पहले ही create किया हुआ तो हम वहीं से gender को call कर लिए then age a यह रहने वह नमबर है और हमने तो भी फिलवाट टैक्सी रहन देते हैं और हम यहां से record call कर लिए अच्छा अब age चाहिए हमें student detail में से तो हम इसकी detail में चाहिए और यहां पर यह table नहीं है हमारा हमारा table है like personality और इसके अंदर है हमारा पास student age यह age हम चाहिए अच्छा सेम काम हम इकाल करने जा रहे हैं like student name में student name की field में से भी हमें student के request चाहिए तो हम यहां पर field के select कर रहे है student name के student name इसके बाद हम use कर रहे हैं class class का अपना table है हमारे पास और section section का भी हमने पहले से table बनाते रखावाए तो यानि अगर हमने पुराने table से records call करवाने हैं तो वो भी हम कर सकते हैं और किसी table की particular field जैसे record call करने हैं तो इसका तरीका भी हम आपर देख लिया then finally हम cross करते हैं table के save करते हैं table को save कर रहा हुँ हम accounts के लाम से और finally इसको ok करते हैं family की फिलोट में इसको no करके बाहर आ जाता हूँ उसके बाद accounts के table को open करते हैं और यहां पर record insert करने की कोशिश करते हैं जैसे student name यहां पर पूभी list आ रही है उसके से कोई की list रही है gender name age हमने age को भी select कर ली class हमने define कर गी और section हमने define कर गी अभी इस student की fees को हमने यहां पर call नहीं किया तो हम एक table और यहां पर create करेंगे जोके fees से relate होगा हम create में जा रहे हैं और table में simple एक heading डाल रहे है piece जिसकी data type number होगी save कर करते हैं piece के नाम से primary key को fill work no कर देते हैं और यहां पर हम कुछ piece इंटर कर देते हैं बाव यकीन category में piece इंटर करने के बाद okay करते हैं और अपने accounts के table पर right click करके design view में जा रहे हैं और यहां पर piece की एक नही piece इसकी data type number है उसको इसके साब merge कर देता है और बादर यह होगा के इस table में piece के लिए भी drop down है ने लिए इस तरह से हमने accounts का अपना एक छोगा सा table with different tables के साथ link करके abbreviate कर दिया कर दो लिए कर दो दो दिया西ंघ जए लुमा कर दो दो अभ लिए अवका है ए लुमा कर दो दोई